हेलो दोस्तों, मैं अग्रसेन आर्या और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ARYA COACHING। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की मैथ और Physics की क्लासेस बहुत ही सरल और यूनिक तरीके से। तो आज मैं आप लोगों के लेके आया हूं मैथ की क्लास और इस मैथ की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं continuity and differentiability की Exercise 5.1 के कुछ क्वेश्चंस। हम ऑलरेडी इस एक्सरसाइज के ऑलरेडी तीन वीडियो हम लोग दे चुके हैं। ये है हमारा पार्ट फोर और इस पार्ट फोर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव तक के क्वेश्चंस को, ठीक है। तो आज के क्लास को हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन आज के क्लास को शुरू करने से पहले मैं एक और बया आपको बात बताना चाहता हूं कि मैंने एक नया चैनल बनाया हुआ है जो कि है अग्रसेन आर्या के नाम से। अग्रसेन आर्या के नाम से एक चैनल है जिस पे आप लोग हमारी लिखी हुई कविताएं सुन सकते हैं, क्योंकि मैंने एक बार आप लोगों को बताया था कि मैं टीचिंग के साथ-साथ कुछ कविताएं भी लिखता हूं। मैंने बहुत सारी कविताएं लिखी थी, फिर मैंने सोचा चलो हम इन कविताओं को लेकर के यूट्यूब पर चलते हैं, आप लोगों को सुनाते हैं। तो हमने एक नया चैनल बनाया हुआ है अग्रसेन आर्या के नाम से, आप उस चैनल पर विजिट करिएगा और हमारी लिखी हुई कविताएं सुनिएगा, देखिएगा आपको कैसी कविताएं लगती हैं। लेकिन मैं ये वादे के साथ कहूँगा कि अगर आप कविताएं सुनेंगे तो डेफिनेटली आपको पसंद जरूर आएंगी। अगर पसंद आए तो उसे भी शेयर करिएगा, ठीक है। ज़रूर विजिट करिए अग्रसेन आर्या चैनल पर, ठीक है। तो चलो हम लोग आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज के क्लास में हमने बताया हमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी से आगे के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखिएगा एक बार। दिया गया है क्या एफ एक्स, एक फंक्शन दिया गया है, क्या f x is equal to x square minus sine x plus five, okay, minus sine x plus five, okay, दिया गया द्वारा परिभाषित फलन x इक्वल पाई पर संतत है। बताना है कि यह जो फलन दिया गया है क्या x इक्वल पाई पर संतत है, ठीक है। तो हमें ये चेक करना है, हम लोगों को पता है हम कैसे चेक करते हैं। सबसे पहले x इक्वल पाई पर इसका वैल्यू ही निकाल लेते हैं, तो निकाल लेते हैं x इक्वल पाई पर इसका वैल्यू यहाँ पर क्या रखेंगे, पाई का स्क्वायर माने साइन एक्स की जगह पर पाई प्लस फाइव। अब हमें पता है एफ पाई इक्वल क्या आने वाला है, pi square minus sine pi का वैल्यू तो जीरो हो जाता है बच्चा, सिंपल सी बात है, ये जीरो हो गया। क्या बचेगा हमारे पास, प्लस फाइव बचेगा। तो एफ पाई का वैल्यू हमारे पास पाई स्क्वायर प्लस फाइव आया है। अब देखते हैं इनका एल एच एल और आर एच एल निकाल करके ये देखते हैं, अगर ये भी इक्वल आते हैं तो डेफिनेटली ये संतत होगा, अदरवाइज ये असंतत होगा, ठीक है। तो चेक करते हैं इसका लिमिट, एल एच एल निकालते हैं। एल एच एल में क्या किया जाता है हम लोगों को पता है, लिमिट एक्स अप्रोचेस सबसे पहले पाई माइनस करेंगे। पाई माइनस का मतलब क्या है, पाई से कुछ कम होना चाहिए, मतलब x का वैल्यू पाई इक्वल नहीं है, पाई के इक्वल नहीं है, बल्कि पाई से कुछ कम है। कितना कम है, तो x का वैल्यू जो पाई से कुछ कम है, कितना कम है, बहुत ही छोटी सी वैल्यू कम होती है, जिसे हम h कहते हैं, जो कि h होता है अप्रोचेज किससे, जीरो के अप्रोच करता है। आप लोगों को पता होगा अगर आप लोगों ने पिछले वाले वीडियोस देखे हैं, ठीक है। तो यहां पर हम यही करते हैं, x इक्वल पाई माइनस है तो यहां पर हम ले लेते हैं, इस फंक्शन को लिखते हैं जरा, क्या लिखा हुआ है, x square minus sine x plus फाइव। अब हमें पता है x को हम लिमिट में बदलते हैं h, तो लिमिट क्या हो जाएगी, लिमिट h अप्रोचेज जीरो हो जाता है और हमेशा हमें x की जगह पे क्या लिखना है, अभी हमने बताया था x की जगह पे क्या लिखना है, pi minus h. Okay, so pi minus h, x की जगह पर हमें क्या लिखना है, पाई माइनस एच, माइनस लगाइए, माइनस लगाया, फिर साइन x, x की जगह पर हमें फिर लिखना है पाई माइनस एच, ओके, और प्लस फाइव। ओके, इतना हो गया है। अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इनका हम होल स्क्वायर खोल देते हैं। पाई माइनस एच का होल स्क्वायर खोलिएगा जरा, जब पाई माइनस एच का होल स्क्वायर खोलें या ना खोलें ऐसे भी हम कर सकते हैं, लेकिन हम खोल देते हैं तो ज़्यादा बेटर लगता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, लिमिट एच अप्रोचेस जीरो करें और यहाँ पर हम pi square, a square minus a minus b का होल स्क्वायर क्या होता है, a square minus b square plus minus two a b, ठीक है। तो ए स्क्वायर मतलब pi square plus b square मतलब हो जाएगा एच स्क्वायर और माइनस का two a b, two pi h, okay, a square plus b square minus two pi h होगा। इस तरह से आगे हमें क्या करना है, इसको ऐसे रखते हैं sine pi minus h plus five, okay. यहाँ पर हम जरा लिमिट रख देते हैं। लिमिट रखने का मतलब क्या है कि हम यहाँ पर h की जगह पर जीरो रखेंगे, ठीक है। जब हम यहाँ पर लिमिट रखेंगे, ये पाई एक्स इक्वल किस पे चेक करना था, पाई पर, ओके। यहाँ पर मैंने लिखा, अब ध्यान से देखिएगा, हम यहाँ पर लिमिट रखते हैं तो क्या बन जाएगा, ये तो पाई स्क्वायर तो पाई स्क्वायर रहेगा, एच की जगह पर क्या रखना है हमें, जीरो, तो एच की जगह पर हम जीरो रखेंगे तो ये एच स्क्वायर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा ना, ये जीरो हो गया, माइनस यहाँ two pi into h, h की जगह पर जीरो रखेंगे, जीरो से टू पाई का मल्टीप्लाई होगा, ये भी क्या हो जाएगा, जीरो ही होने वाला है। माइनस का sine, sine and pi minus h, minus h मतलब पाई से एच का वैल्यू जीरो रखेंगे तो पाई से जीरो घटेगा तो पाई बचेगा, तो साइन पाई लिखेंगे एंड प्लस फाइव, ओके। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं, ध्यान से देखिएगा जरा, यहाँ पर पाई स्क्वायर बचा, इससे तो कोई लेना देना है नहीं, साइन पाई का वैल्यू क्या होता है, ये भी जीरो होता है, तो इससे इन तीनों से कोई लेना नहीं है, बचेगा क्या हमारे पास, प्लस फाइव। तो हम देख रहे हैं हमारा एल एच एल कितना आया है, पाई स्क्वायर प्लस फाइव और एफ पाई भी इतना आया था। अभी तक हमारा सब कुछ सही चल रही है। अब देखते हैं कि हम आर एच एस या आर एच एल निकालते हैं, ओके। आर एच एल में क्या किया जाता है, limit x approaches pi plus होगा, पाई प्लस का मतलब है x का वैल्यू पाई प्लस एच लिखना है, वहां पर एच अप्रोच किससे कर रहा होगा, जीरो से, तो क्लियर होता है। देन हम इसे यहाँ पर ये फंक्शन लिख देते हैं x square minus sine x plus five, okay. यहाँ पर अब की बार हमें क्या करना है, तो ये लिख दिया हमने लिमिट एच अप्रोचेस जीरो और x की जगह पे क्या लिखना है, पाई प्लस एच का whole square minus sine pi plus h और प्लस फाइव, ओके। लिमिट हम रख देते हैं, तो यहाँ पर h की जगह पर जीरो रखेंगे तो क्या बचेगा, pi plus zero, pi plus zero क्या हो जाएगा, पाई, पाई का स्क्वायर हो जाएगा। देन पाई का square minus sine, sine h की जगह पर क्या रखेंगे, तो एच की जगह पर जीरो रखेंगे तो पाई प्लस एच क्या हो जाएगा, जीरो ही, सॉरी पाई ही रहेगा, तो साइन पाई और प्लस फाइव, ओके। सो यहाँ पर आप ध्यान से आप लोग देखेंगे तो ये आप लोगों को पता चलेगा कि साइन पाई का वैल्यू क्या होता है, जीरो प्लस फाइव, ओके। तो ये आंसर क्या आया, pi square plus five, okay. तो हम देख रहे हैं कि हमारा आर एच एल और L H L, L H L R H L लिखते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। और जो एफ पाई था ये सारे के सारे इक्वल आए हैं, अतः हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि यह फलन x इक्वल पाई पर संतत है। पूछा गया था क्या यह x, x इक्वल पाई पर संतत है या नहीं है, तो अब हम लिख देंगे अतः यह फलन x इक्वल पाई पर संतत है। ओके, सो ये हमारा आंसर आ चुका है। आप लोग इससे बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, बस एक बार आपको समझ में आ गया, ठीक है, तो आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो मैं कहना चाहूँगा अगर आपको अभी नहीं समझ में आ रहा है तो एक काम करिएगा, आप लोग शुरुआत से देखिएगा, इसका जो पार्ट वन है ना, पार्ट वन से देखिएगा, डेफिनेटली आपको समझ में आएगा, ये मैं गारंटी लेता हूं। ओके, चलो हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पर। ओके, 21 में तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तीनों को हम लोग चेक करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित फलनों के सांतत्य पर विचार कीजिए, और इसमें से ए वाला फंक्शन दिया गया है, f x is equal to दिया है sine x plus cos x. Okay, sine x plus cos x इतना दिया गया है। अब हमें इस पर विचार करना है। विचार क्या करना है, मतलब सांतत्य चेक करना है, संतत है या नहीं है। तो अच्छा, यहाँ पर कोई बिंदु तो दिया नहीं है कि x इक्वल टू पर चेक करो, पाई पर चेक करो, कुछ भी नहीं दिया है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है कि हम x इक्वल सी पर चेक कर लेते हैं, मान लेते हैं, ठीक है। तो x इक्वल सी पर हम चेक करते हैं, तो एफ सी निकाल लेते हैं पहले। एफ सी इक्वल क्या हो जाएगा, साइन x की जगह पर c प्लस कॉस x की जगह पर c, ठीक है। तो एफ सी हमारा इतना आ गया। अगर एफ सी इतना आया है तो एल एच एल और आर एच एल भी इतना आना चाहिए, तभी तो संतत कहा जाएगा। देखो इसके कई तरीके हैं, बहुत लोग यहाँ पर रूट टू से मल्टीप्लाई और गुणा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गुणा भाग कर लेते हैं, वो उनका तरीका है, ठीक है। लेकिन हमें पता है कि आप लोग यहाँ पर सबसे सरल तरीका सीखते हैं, तो यहाँ पर हम सबसे सरल तरीका ही आप लोगों के लिए लेके आए हैं, ठीक है। तो चलो ये तो हो गया, एफ सी इक्वल इतना हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसका एल एच एल निकालते हैं। L H L, L H L क्या हो जाएगा, तो हमें पता है एल एच एल में हम क्या लिखेंगे, x approaches c minus. Okay, क्या लिखेंगे, c minus, x approaches c minus होगा जब, तो यहाँ पर ये फंक्शन लिख दीजिएगा sine x plus cos x. यहाँ पर हम लिमिट चेंज करते हैं, लिमिट h अप्रोचेज क्या हो जाता है जीरो, और x की जगह पे हमें क्या लिखना है, c माइनस एच लिखना होता है। ओके, तो यहाँ पर लिख दिया c minus h plus cos x, x की जगह पे क्या लिखना है, तो cos x की जगह पर रखना है c माइनस एच। ओके, यहाँ पर हम चाहें तो डायरेक्टली यहीं पर हम डायरेक्टली रख देते हैं इनका h का वैल्यू, मतलब h की लिमिट यहाँ पर ले लेते हैं। यहाँ पर जीरो रख दीजिए, यहाँ पर जीरो रख दीजिए, sine c plus cos c बचेगा, वही हमारा आ जाएगा। और अगर आप लोग थोड़ा बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पर साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला खोल दीजिए, यहाँ पर कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला खोल दीजिए, उसके बाद में लिमिट ले लीजिए। तो हम लोग क्यों बड़ा करेंगे, हम लोग आसानी से सीखते हैं। यहाँ पर हम लिमिट ले लेते हैं, लिमिट लेते हैं तो क्या बन जाएगा, sine c minus zero plus cos c minus zero. Okay, h का जगह पर हमने क्या लिख दिया है, जीरो लिख दिया है। तो साइन जीरो, सी से जीरो जाएगा, सी ही बचेगा, तो ये यहाँ पर दिख रहा होगा आप लोगों को, तो साइन सी लिख देंगे प्लस यहाँ पर क्या लिख देंगे, कॉस सी लिख देंगे। तो अभी हम लोग देख रहे हैं कि sine c plus cos c, sine c plus cos c, अभी तो सब कुछ सही है। अब देखते हैं इसका आर एच एल क्या आता है। ओके, तो आर एच एल निकालते हैं। आर एच एल में क्या करना होगा भाई, आर एच एल में लिमिट x approaches C plus लेना होगा, ठीक है, सी प्लस लेना होगा। फंक्शन क्या है हमारा, sine x plus cos x, sine x plus cos x, okay. तो यहाँ पर हम यहाँ पर लिमिट जब चेंज करते हैं h में तो h stand to हमेशा जीरो आता है, और यहाँ पर साइन x की जगह पर c प्लस एच लिखना है आपके बार, c प्लस एच और plus cos c plus h, okay, ये लिख दिया। यहाँ पर हम लिमिट ले लेते हैं, तो लिमिट लेने पर भाई क्या हो जाएगा, c plus h limit zero है, plus cos c plus h limit जो है जीरो है, वो क्या हो जाएगा, साइन c में जीरो घटाना था तब भी c आएगा, जोड़ेंगे तब भी c, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम देख रहे हैं कि एल एच एल और आर एच एल दोनों बराबर आया है, एल एच एल इक्वल है आर एच एल के, अतः फलन x इक्वल सी पर संतत है, या फिर x इक्वल सी और c जो होगा वो कोई भी रियल नंबर लिया जा सकता है, सब पर संतत होगा। ओके, तो ये हमने देख लिया है, a वाला इसका पार्ट हो गया है, सेम इसका b वाला पार्ट है, इसमें माइनस है, यहाँ पर b वाले पार्ट में क्या है, यहाँ पर माइनस है, आप लोग यहाँ पर माइनस लगा देना और ये भी संतत हो जाएगा। बिल्कुल इसी प्रकार सेम आपको कर लेना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप लोगों को मैं बी वाला नहीं बताने वाला हूं क्योंकि बिल्कुल सेम इसी तरह ही लगना है, केवल प्लस माइनस में अंतर था, वो भी संतत होगा। ओके, चलो अब हम देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर जो सी वाला दिया है, सी वाला क्या दिया गया है, f x equal, f x equal दिया गया है sine x into cos x, sine x into cos x ये दिया गया है। अब हमें इसे भी चेक करना है, ठीक है, तो चलो हम इसे भी चेक कर लेते हैं। इसका भी बहुत सारे तरीके हैं, देखिएगा इसमें हम टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करें तो ये ये क्या हो जाता है कि साइन टू ए का फॉर्मूला बन जाता है, उसके बाद में हम लोग इसे सॉल्व कर सकते हैं। अदरवाइज हम लोग डायरेक्टली सॉल्व करते हैं, हम क्यों झंझट में पड़े, ओके, क्योंकि हमें तो सरल तरीका चाहिए ना, तो हम सरल तरीके से ऐसे ही लेके आते हैं। क्या करते हैं हम सबसे पहले क्या लिखते हैं, x इक्वल सी पर हम चेक कर लेते हैं। ओके, तो एफ सी निकालते हैं, एफ सी मतलब एक्स की जगह पर सी रखना है, तो sine c into cos c ऐसे लिख दिया, तो ये हमारा एफ सी निकल के आया। अब L H L R H L भी इतना निकल के आना चाहिए। तो देखते हैं L H L, L H L में क्या हो जाएगा, लिमिट एक्स अप्रोचेस क्या होता है, c minus, c minus limit sorry function क्या है, sine x into cos x दिया गया है, x की जगह पे हमें क्या लिखना होगा, c माइनस एच। यहाँ पर h किससे अप्रोच कर रहा होगा, तो h अप्रोचेस होता है हमेशा जीरो के, और sin x की जगह पर c माइनस एच इंटू में cos x की जगह पर c माइनस एच, कुछ भी नहीं है, केवल पागलपंथी वाली बातें यहाँ पर, बस h का यहाँ पर लिमिट रख दीजिए तो क्या बन जाएगा भाई, c माइनस जीरो इंटू में cos c minus zero, then हम इसे कह सकते हैं ये sine c into cos c बचा, ये देखिएगा sine c into cos c और यहाँ पर भी sine c into cos c। इसका मतलब क्या हुआ कि ये अभी एल एच एल तो हमारा सही आ रहा है। अब देखते हैं इसका आर एच एल क्या आता है, ठीक है, तो आर एच एल भी हम देख लेते हैं एक बार, ये क्या हो जाएगा भाई, लिमिट x approaches c plus हो जाएगा और ये जो हमारा फंक्शन है sine x into cos x दिया गया है, तो यहाँ पर हम x की जगह पर c प्लस एच लिखने वाले हैं, लेकिन h किससे अप्रोच करेगा, तो हमें पता है हमेशा जीरो से करता है। साइन x यहाँ पर c प्लस एच लिखिए, इंटू में cos c प्लस एच लिखिए, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, sine c c plus h limit रखेंगे zero plus cos c plus zero, then हम कह सकते हैं ये साइन c है, और सॉरी प्लस नहीं था बच्चा, इंटू था, इंटू ये हो जाएगा कॉस सी, ये भी हम देख रहे हैं इक्वल आया है, अर्थात एल एच एल बराबर है आर एच एल और एफ सी, तीनों चीजें आपस में बराबर हैं। अतः फलन x equal x equal c belongs to R पर संतत है। ओके, तो ये भी फलन संतत है, ए वाला भी था, बी वाला भी होगा, चेक कर लेना, सी वाला भी है, इसका मतलब है तीनों फलन कैसे थे, संतत थे। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन 22 पर। इसको जरा ध्यान से समझिएगा, जो मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा उसको समझने की कोशिश आप लोग करिएगा, अदरवाइज फिर ये ऊपर से निकल जाएगा, फायदा कुछ नहीं होगा। ठीक है, तो थोड़ा सा दिमाग को कॉन्सेंट्रेट करिएगा, जो मैं बता रहा हूं, जो मैं बोल रहा हूं ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन नंबर 22, इसमें क्या कहा गया है, ठीक है, बताया गया है cosine, cosecant, secant and cotangent, ठीक है, फलनों के सांतत्य पर विचार कीजिए। हमें यहां पर चेक करना है कि ये चारों जो दिए गए हैं ये संतत हैं या नहीं है, हमें इस पर विचार करना है। सबसे पहला कोसाइन दिया है, कोसाइन का मतलब कॉस होता है, कॉस्केंट का मतलब कॉसेक होता है, सेकेंड का मतलब सेक होता है और कोटेंजेंट का मतलब होता है बच्चा कॉट। ओके, तो हम इन चारों पर देखते हैं, डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे कॉस पर। ओके, तो हम सबसे पहला फंक्शन लेते हैं कॉस एक्स। कॉसाइन का मतलब क्या होता है, कॉस एक्स। ओके, तो कॉस एक्स पर हम चेक करते हैं। ध्यान से एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, हमेशा याद रखिएगा कि साइन एक्स और कॉस एक्स हमेशा संतत होते हैं। साइन एक्स और कॉस एक्स हमेशा संतत होते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। आगे सेक, कॉसेक, कॉट और कॉट और टेन, ये सारे के सारे इनकी कुछ लिमिट होती है, वो हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन ये याद रखिएगा साइन और कॉस हमेशा संतत होते हैं। हमने यहाँ पर कॉस लिया है, फिर भी हम इसे सिद्ध कर देते हैं। ठीक है, कैसे सिद्ध करते हैं कॉस को हम लोग कैसे सिद्ध करेंगे, तो वही तरीका है, एक्स इक्वल सी पर हम लोग मान लेते हैं एक्स इक्वल सी पर इसका वैल्यू क्या आएगा, F C. Okay, F C आएगा तो कॉस सी हो जाएगा, सिंपल सी बात है। एफ सी कितना हुआ, कॉस सी हो गया है। इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग क्या करते हैं भाई, यहाँ पर एल एच एल निकालते हैं। एल एच एल क्या हो जाएगा भाई, limit x approaches c minus. Okay, c minus करिएगा, कॉस सी cos x, sorry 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 cos x, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, limit x approaches, sorry h approaches zero, okay, h approaches zero, और ये हो जाएगा cos c minus h, okay, cos c minus h directly हम चाहें तो रख सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसको यार बड़ा कर देते हैं, ठीक है। cos c minus h का फॉर्मूला खोल लीजिए, cos a minus b का फॉर्मूला किसी को याद है क्या? अगर याद हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो याद कर लीजिएगा। cos a minus b का फॉर्मूला मैं बोल रहा हूं, सुन लीजिए, cos a minus b का फॉर्मूला होता है cos a into cos b plus sine A into sine B, okay, cos into cos B plus sine into sine B. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, cos C into cos H plus sine C into sine H, okay. यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर अब हम लिमिट रखते हैं, जरा इसको हम लिमिट रखेंगे। सो डेफिनेटली ये क्या आने वाला है, तो हम देख रहे हैं कि लिमिट रखेंगे तो cos c तो ऐसे रहेगा, cos h और h की जगह पर क्या लिखने वाले हैं, cos h की जगह पर zero, okay, plus sine C तो ऐसे रहेगा इंटू साइन एच, एच की जगह पर क्या लिखने वाले हैं, जीरो, ओके। तो ये बन गया हमारा भाई cos c, cos c और cos zero का वैल्यू तो वन होता है, वन के साथ मल्टीप्लाई cos c का होगा तो cos c ही रहेगा, प्लस आगे साइन सी तो ऐसे रहेगा और cos साइन जीरो का वैल्यू होता है जीरो, का साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है, साइन जीरो का वैल्यू जब जीरो होता है, जीरो से साइन जीरो की गुणा साइन सी से मल्टीप्लाई होगी तो क्या हो जाएगा, पूरा पद ही वो जीरो हो जाएगा, मतलब ये तो हो गया पूरा जीरो, मतलब ये क्या बचा, cos c बचा। अभी तो बिल्कुल हम लोग सही चल रहे हैं ना, चलो हम आगे देखते हैं इसका R H L, okay. R H L देखेंगे, आर एच एल में हमारा क्या आता है, ओके। तो R H L, R H L देखते हैं जरा, आर एच एल में क्या होगा, लिमिट एक्स अप्रोचेस क्या हो जाएगा, c plus, okay, c plus cos cos x, okay, cos x रख देते हैं यहाँ पर। हम यहाँ पर क्या करेंगे, लिमिट बदलते हैं एच में, तो एच अप्रोचेस क्या हो जाएगा जीरो, देन कॉस एक्स की यहाँ पर सी, सॉरी हाँ c c c c plus h लिखना है। यहाँ पर भी हम कॉस सी प्लस एच का फॉर्मूला खोल सकते हैं, कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला। तो कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला ध्यान से सुन लीजिए, क्या होता है, cos A into cos B minus sine A into sine B, cos A into cos B minus sine A into sine B. ये फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं आप, वैसे भी लगा सकते हैं जैसे इसको मैंने सॉल्व किया था। हम तो डायरेक्ट यहाँ पर करने वाले हैं, बस एच का यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं। तो यहाँ पर एच का वैल्यू रखेंगे तो कॉस सी प्लस जीरो लिखेंगे तो ये क्या आने वाला है, कॉस सी ही आने वाला है, अर्थात L H L, R H L और कॉस एफ सी तीनों बराबर हैं। एल एच एल इक्वल है आर एच एल इक्वल है एफ सी, ठीक है, तो ये तीनों बराबर हैं, अतः फलन x इक्वल सी पर संतत है, ओके। तो ये हमने देख लिया है कि जो कोसाइन है या तो संतत है। आगे तीन चीजें और बताई हैं, कॉस्केंट, सेकेंट, और कॉटन कॉटजेंट। ओके, ये सारी की सारी चीज़ें हमें अभी देखनी है। चलो हम देखते हैं, उनको भी चेक करते हैं। इसका सेकंड पार्ट लेते हैं। सेकंड पार्ट जो दिया है कॉस्केंट दिया है। कॉस्केंट मतलब क्या होता है भाई, इसका सेकंड पार्ट है कॉस्केंट। कॉस्केंट का मतलब क्या होता है, कॉसेक। ओके, तो एफ एक्स इक्वल टू दिया गया है कॉसेक, कॉसेक एक्स। अब भाई कॉसेक एक्स, अब ध्यान से देखिएगा, कॉसेक एक्स जो होता है वास्तव में क्या होता है, कॉसेक एक्स जो होता है वास्तव में बना होता है वन अपान साइन एक्स से। एफ एक्स इक्वल हम अगर करें वन अपान साइन एक्स, और हमें पता है, हमें पता है कि साइन एक्स तो संतत होता ही है, हर बिंदु पर साइन एक्स संतत होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो कॉसेक एक्स है वह भी संतत होगा, लेकिन संतत रखने के लिए लिमिट में हमेशा एक बात याद रखनी चाहिए कि लिमिट में कभी भी अपान में जीरो नहीं आना चाहिए, बटे में जीरो नहीं आना चाहिए। अगर अपान में जीरो आ गया तो वह फिर अपरिभाषित हो जाता है, परिभाषित नहीं रहता है, इसलिए यहां पर जीरो नहीं आना चाहिए। तो हम ये तो कह सकते हैं कि साइन एक्स अगर संतत होता है तो कॉसेक एक्स भी संतत होगा, मतलब वन अपान साइन एक्स भी संतत होगा। लेकिन हमें पता है साइन एक्स का वैल्यू कभी-कभी जीरो भी हो जाता है। कब हो जाता है? जिन बिंदुओं पर साइन एक्स का वैल्यू जीरो होता है उन बिंदुओं पर यह संतत नहीं होगा, अन्य सभी बिंदुओं पर संतत होगा। सुनिएगा मैंने क्या बताया, जिन बिंदुओं पर साइन एक्स का वैल्यू जीरो होता है उन बिंदुओं पर यह फलन संतत नहीं हो सकता, क्योंकि जब वन अपान जीरो हो जाएगा तो वो फिर अपरिभाषित हो जाएगा, और अपरिभाषित हो गया तो फिर वह संतत नहीं रहता है। ठीक है, तो यहां पर याद रखिएगा साइन एक्स संतत होता है, लेकिन वन अपान साइन एक्स भी संतत होगा, केवल उन बिंदुओं को छोड़कर जिन बिंदुओं पर साइन एक्स जीरो होता है। ठीक है, तो यहां पर हम लिखेंगे, हम जानते हैं, हम जानते हैं कि साइन एक्स संतत है, संतत है, अतः, अतः वन अपान साइन एक्स अर्थात कॉसेक एक्स भी संतत होगा, होगा कुछ बिंदुओं को छोड़कर, कुछ बिंदुओं को छोड़कर। वो बिंदु कौन से होंगे, तो वो बिंदु हम जरा निकाल लेते हैं किन बिंदुओं को छोड़ करके। तो हमें पता है साइन एक्स जिस बिंदु पर जीरो होगा वहीं पर संतत नहीं होगा, अर्थात हम यहाँ पर निकालते हैं साइन एक्स इक्वल जीरो होगा वहां पर संतत नहीं होगा। अब ये एक्स का वैल्यू क्या हो सकता है, यहाँ पर एक्स का वैल्यू क्या हो सकता है, ध्यान से देखिए साइन एक्स इक्वल जीरो है तो साइन एक्स इक्वल जीरो किस पर होता है, साइन जीरो पर होता है जीरो, साइन 180 पर होता है जीरो, साइन 360 पर होता है जीरो। मतलब कहने का ये है कि साइन ये किस किस पर जीरो होता है, एक तो जीरो पर जीरो होता है, पाई 180 पर जीरो होता है, टू पाई 360 पर जीरो होता है, थ्री पाई आगे ऐसे डॉट डॉट हर बिंदु पर जीरो होता रहेगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि x equal n pi, n का वैल्यू जहां पर कुछ भी हो सकता है zero one two three four, okay zero रखेंगे तो यहां पर साइन जीरो हो जाएगा।
वन रखेंगे तो पाई पर, टू रखेंगे टू पाई पर, थ्री रखेंगे थ्री पाई पर भी जीरो होगा। मतलब साइन जो है, साइन का value x equal n pi पर हमेशा जीरो आता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि x इक्वल एन पाई को छोड़कर सभी बिंदुओं पर कॉसेक एक्स संतत होगा। यहां पर नीचे आप लोग चाहें ये लिख देना कि x इक्वल एन पाई को छोड़कर अन्य सभी बिंदुओं पर फलन संतत होगा, ओके, क्योंकि x इक्वल एन पाई मतलब एन पाई का मतलब है जीरो या फिर pi, two pi, three pi, four pi, five pi, इन सभी बिंदुओं पर साइन एक्स जीरो हो जाएगा, साइन एक्स जीरो हो जाएगा तो या फिर अपरिभाषित हो जाएगा। समझ रहे हैं ना मेरी बात को, ठीक है, तो समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। तो यह इन x इक्वल एन पाई को छोड़कर सभी बिंदुओं पर संतत होगा, ये हमने सिद्ध कर दिया है। चलो अब हम आगे देखते हैं, आगे देख करके क्या करेंगे इसका भाई, इसका थर्ड पार्ट देखते हैं, ठीक है। थर्ड पार्ट क्या दिया है, इसका थर्ड पार्ट दिया है सेक, क्या दिया गया है, एफ एक्स इक्वल दिया गया है sec x, okay. Sec x देखिएगा यह किन बिंदुओं पर संतत होता है, किन बिंदुओं पर असंतत होता है। हमें यह भी पता है कि बच्चा जो सेक एक्स है वो सेक एक्स बना होता है वन अपान कॉस एक्स से, वैसे ही है बिल्कुल जैसे अभी हमने पहला वाला समझाया, ठीक है, वन अपान कॉस एक्स से। लेकिन अब याद रखिए कि कॉस एक्स तो संतत होता है हर बिंदु पर, लेकिन क्या सेक एक्स भी हर बिंदु पर संतत होगा? हाँ होगा, लेकिन कुछ बिंदुओं को छोड़कर। वो कौन से बिंदु छूटेंगे, वो कौन से बिंदु छूटेंगे तो हम लोग जान सकते हैं कि वही बिंदु छूटेंगे जहां पर कॉस एक्स का वैल्यू जीरो हो रहा होगा, क्योंकि कॉस एक्स अगर जीरो होगा तो फिर वो अपरिभाषित हो जाएगा। मतलब हम पहले बिंदु ही निकाल लेते हैं, अर्थात cos, cos x equal zero किस बिंदु पर होता है, तो कॉस पाई बाई टू पर जीरो होता है। होता है कि नहीं होता है? कॉस पाई बाई टू मतलब कॉस नब्बे जीरो होता है, कॉस फाइव बाई टू भी जीरो होता है, five by sorry five pi by two भी जीरो होता है, मतलब कॉस दो सौ सत्तर भी जीरो होता है, ठीक है। तो इस तरह सभी बिंदुओं पर संतत होता है। हम कह सकते हैं कि इस तरह से हम इसे कहेंगे कि x जो इक्वल होगा, आप लोगों को, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा फर्स्ट ईयर में विस्तार से, ठीक है, कॉस एक्स कब कब जीरो होता है किन बिंदुओं पर, तो एक्स इक्वल होता है two n plus one pi by two, two n plus one pi by two पर यह जीरो होता है शायद, यही है, हाँ ठीक है, ठीक है, two n plus one into pi by two पर यह फलन हमेशा जीरो आता है। मतलब यहाँ पर n का वैल्यू हम लोग क्या रखें, n का वैल्यू अगर हम जीरो रखें, एक रखें, दो रखें, तीन रखें, तो हमेशा कंटिन्यूसली ये जीरो आने वाला है, क्योंकि n का वैल्यू जब जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, वन बाई टू मतलब pi by two, pi by two पर ये जीरो होता है, क्लियर है हमको, ठीक है। यहाँ पर वन रख देंगे, वन टू वन जा वन, टू वन जा two, two and one three, three pi by two, okay, three pi by two, three pi by two मतलब क्या होता है, थ्री पाई बाई टू का मतलब होता है टू सेवेंटी, मतलब दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर पर जीरो होगा। फिर टू रख देंगे, फाइव पाई बाई टू हो जाएगा, तभी वहां पर जीरो होगा। फिर थ्री रख देंगे तो थ्री टू जाए सेवन पाई बाई टू हो जाएगा, वहां पर भी जीरो होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं x इक्वल, अतः हम लिख देंगे अतः x equal two n plus one into pi by two को छोड़कर छोड़कर अन्य सभी बिंदुओं पर यह फलन संतत होगा, क्योंकि cos x एक संतत फलन होता है। Cos x एक संतत फलन होता है, हमें पता है, लेकिन यहाँ पर sec x है और sec x बना तो cos x से ही है, रेसिप्रोकल है भाई cos x का, ठीक है। लेकिन हमें यह देखना है कि लेकिन cos x अगर जीरो हो गया तब तो यह असंतत हो जाएगा, तब तो अपरिभाषित हो जाएगा। इसलिए cos x जहां पर जीरो होगा केवल उस बिंदु को छोड़ करके अन्य सभी बिंदुओं पर यह संतत होगा। और cos x zero किस पर होता है, तो याद रखिए two n plus one into pi by two पर, मतलब n का वैल्यू कुछ भी हो सकता है यहाँ पर। इन बिंदुओं को छोड़ करके अन्य सभी बिंदुओं पर यह भी संतत होगा, ठीक है। आप लोग लिख लेना नीचे, हिंदी में एक एक लाइन जरूर लिख देना इनमें, ठीक है। आगे देखते हैं अगला वाला क्वेश्चन। अगला वाला क्या क्वेश्चन दिया है, कॉट एक्स दिया है अगला वाला, तो ठीक है। इसका चौथा क्वेश्चन क्या दिया है, f x is equal to हो जाएगा हमारा cot x. Okay, cot x को अगर हम ध्यान से देखें तो ये किससे बनता है भाई, कॉट एक्स भी बनता है sine sorry cos x, cos x upon sine x से, cos x upon sine x से। हमें पता है साइन एक्स भी संतत होता है, cos x भी संतत होता है, दोनों संतत होते हैं, तो इसका मतलब cot x भी संतत होगा। लेकिन cot x केवल उन्हीं बिंदुओं पर संतत नहीं होगा जिन बिंदुओं पर sin x zero हो रहा होगा। अगर sin x zero हो गया भाई, cos x zero हो जाए कोई लेना देना नहीं है, वो तो ऊपर है, नीचे जीरो नहीं बनना चाहिए। तो sin x जिन बिंदु पर जीरो होता है उन बिंदुओं पर यह फलन असंतत होगा, संतत नहीं होगा। अतः हम लिख देंगे sin x तथा cos x दोनों दोनों फलन संतत होते हैं, अतः cot x भी संतत होगा, केवल उन बिंदुओं को छोड़कर जिन बिंदुओं पर sin x का मान जीरो होता है। और sin x का मान जीरो किन पर होता है, अभी हम लोगों ने देखा था x इक्वल एन पाई पर। ओके, x इक्वल एन पाई पर sin x का वैल्यू जीरो होता है, अर्थात x इक्वल एन पाई को छोड़कर f x equal cot x हर बिंदु पर संतत होगा। ओके, ये लिख देना है नीचे आपको कि ये लाइन हिंदी में जरूर इसको लिखना होगा, इसको हिंदी में ही ध्यान से सही से लिखना होगा, समझ लेना, ठीक है। तो मुझे पता चल गया है कि x इक्वल एन पाई, क्योंकि sin x यहाँ पर जीरो नहीं होना चाहिए, और sin x जीरो कब होता है, एन पाई पर, ठीक है। तो एन पाई को छोड़ करके हर बिंदु पर यह संतत रहेगा, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई है, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको ये चारों पार्ट समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हैं बेटर है, नहीं समझ में आए तो जरूर इसको दोबारा देखिएगा, डेफिनेटली आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलो चलते हैं आप क्वेश्चन नंबर 23 पर। क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने आता है, क्या लिखा हुआ है ध्यान से देखिएगा। एफ किसी असांतत्य के बिंदुओं को ज्ञात कीजिए, एफ के सभी असांतत्य बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जहां एफ एक्स दिया गया है। बच्चा एफ एक्स दिया गया है, एफ एक्स क्या दिया गया है, फलन दिया गया है sine x upon x, sine x upon x. यदि, यदि क्या है, यदि का मतलब है x is less than equal zero, यदि x का वैल्यू जीरो से छोटा है तो हमें ये फंक्शन लेना है, और x प्लस वन कब लेना है, यदि x जो है बड़ा हो जीरो से या फिर जीरो के इक्वल हो तब हमें ये वाला फलन लेना है, ठीक है। तो चलो ठीक है, तो हमें सबसे पहले चेक किस पे करना है, जीरो पर ही तो करना है। तो x इक्वल जीरो पर हम चेक करते हैं फलन का वैल्यू। X इक्वल जीरो के लिए कौन सा फलन लेना पड़ेगा, x इक्वल जीरो के लिए फलन लेना है x प्लस वन। अब यहाँ पर x की जगह पर जीरो रखें तो f zero बराबर में जीरो प्लस वन इक्वल क्या आया, वन आया है। इसका एल एच एल निकालिए जरा, तो L H L, L H L क्या हो जाएगा, लिमिट x अप्रोचेस क्या होगा, zero minus, okay, zero minus, और जीरो माइनस मतलब जीरो से कम, और जब भी जीरो से कम होगा x का वैल्यू तो हमें कौन सा फलन लेना है, sine x upon x, okay, sine x upon x. हमें यहां पर क्या करना होता है, लिमिट को बदलना होता है, h अप्रोचेस जीरो करना है, जीरो कर दिया, x की जगह पर जीरो माइनस एच लिखना है, जीरो माइनस एच अपान में जीरो माइनस एच, ओके। तो ये हो गया है, हम इसे कह सकते हैं limit h approach zero sine minus h, sine zero से कोई लेना नहीं, माइनस एच और माइनस बाहर आ जाता है, minus sine minus h upon में यहाँ पर भी माइनस एच बचेगा, माइनस माइनस काट दीजिए तो क्या बचेगा तुम्हारे पास, limit h approach zero sine h upon h. अब आप लोग एक फार्मूला याद कर लीजिए अगर याद ना हो, मेरे ख्याल से आप लोगों को पहले से पता होगा, अगर ना पता हो तो सुन लीजिए। Limit theta approaches zero, theta approaches zero sine theta upon theta equal हमेशा वन होता है, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता दूं, limit theta approaches zero tan theta upon theta equal one होता है। ये दोनों फॉर्मूले याद कर लीजिए, आगे आपको यूजफुल रहेंगे, कभी भी आ जाएं तो याद रखिएगा। लिमिट में जब भी h approaches zero sine h upon h, इसका वैल्यू क्या होने वाला है, वन होने वाला है। तो इसका वैल्यू क्या हो गया, वन हो गया। चल अभी तो हमें सही कुछ मिल रहा है सब कुछ, यहाँ पर भी वन आया था और ये भी वन आ गया है। अब इसका हम लोग आर एच एल देखते हैं, ओके, इसका हम आर एच एल देख लेते हैं, ये फॉर्मूले नोट कर लेना और याद कर लेना, ठीक है। तो चलो हम इसका आर एच एल निकालते हैं। R H L, R H L में क्या होगा, limit x approaches zero plus करना होगा, जीरो प्लस करना होगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर फंक्शन कौन सा लेना है, जीरो प्लस का मतलब क्या है, जीरो से अधिक, एक्स का वैल्यू जीरो से अधिक है, जीरो से अधिक है तब हमें कौन सा लेना है, एक्स प्लस वन। तो हमने ले लिया है x प्लस वन। एक्स की जगह पर हमें क्या लिखना है, तो बच्चा हमें x की जगह पर जीरो प्लस एच लिखना है, ठीक है, क्योंकि हमें पता है यहाँ पर लिमिट को जो बदलते हैं, इतनी बार करते चले आ रहे हो तो हर बार समझाने की जरूरत नहीं है मेरे ख्याल से। H अप्रोचेज जीरो और ये हो जाएगा x की जगह पर zero plus h plus one, limit रख देते हैं यहाँ पर भाई, ये तो क्या हो जाएगा zero plus zero plus one equal क्या हो जाएगा, वन हो गया है। अर्थात L H L, L H L equal है आर एच एल इक्वल है एफ जीरो। अतः यह फलन प्रत्येक बिंदु पर संतत है, f बराबर जीरो पर भी संतत है, हर बिंदु पर संतत होगा, अर्थात इसका कोई असांतत्य बिंदु नहीं है। बताया गया था ना f के सभी असांतत्य बिंदुओं को ज्ञात कीजिए, तो यहां पर लिख देंगे f x इक्वल जीरो पर यह फलन संतत है, अतः इसका कोई असांतत्य बिंदु नहीं है। ओके, तो ये मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अब हम लोग चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर और अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपके स्क्रीन पर तो दिख ही रहा होगा, मैं भी देखता हूं। दिया गया है प्रश्न नंबर 24, निर्धारित कीजिए कि फलन f, ओके, एक फलन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 14 है, फलन fx जो दिया गया है वो डिफाइन किया गया है इस तरह से कि x square into sine x one upon x, x square into sine one upon x, okay, ये फलन दिया है। यदि यदि सॉरी यदि कैसे लिख रहे हैं हम, ठीक है, यदि x is not equal one, okay, यदि x सॉरी वन नहीं है यार, बहुत गलतियां हो रही हैं आज मुझसे, x is not equal zero मतलब x जब जीरो नहीं है, जीरो से बड़ा हो या जीरो से छोटा हो, उन दोनों के लिए यही फलन लेना है, जीरो से बड़ा हो या जीरो से छोटा हो तब हमें यही लेना है, लेकिन जब x इक्वल जीरो है तब हमें ये फंक्शन लेना है, यदि x इक्वल जीरो है तब हमें ये लेना है। तो बता दिया है f equal x equal zero पर, तो इसका आंसर ये आ रहा है, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं ये x इक्वल जीरो पर, x इक्वल जीरो पर, ओके, x इक्वल जीरो पर तो ये आंसर दिया ही है, तो इसका मतलब है f जीरो अगर जीरो है तो इसका मतलब इसका L H L R H L भी जीरो आना चाहिए, तभी तो फलन संतत होगा। तो हम देखते हैं जरा इसका एल एच एल निकालने की कोशिश करते हैं। एल एच एल क्या हो जाएगा, limit x approaches zero minus, zero minus मतलब जीरो से कम है, जीरो से कम हो या ज़्यादा हो, जीरो के इक्वल ना हो तो हमें यही लेना है, इसका मतलब है ये हमें ले लेना है एक्स स्क्वायर इंटू में साइन वन अपान एक्स। अब एच लिमिट कर देते हैं तो ये क्या बन जाएगा, limit h approaches, h approaches क्या होने वाला है जीरो, और x की जगह पर जीरो माइनस एच का होल स्क्वायर इंटू में क्या हो जाएगा, इंटू में साइन वन अपान एक्स की जगह पर जीरो माइनस एच हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा इतना। अब हम क्या करेंगे, आगे ध्यान से देखिएगा जरा, यहाँ पर हम लिमिट एच, यहाँ पर हम अगर देखें तो इसको क्या लिखेंगे, लिमिट एच अप्रोचेज जीरो, और ये हो गया माइनस एच का होल स्क्वायर एच स्क्वायर हो जाएगा इंटू में ये माइनस वन अपान एच है, माइनस बाहर भी कर सकते हैं, ये बन जाएगा साइन वन अपान एच। अब भाई यहाँ पर जब हम लिमिट रखेंगे ध्यान से देखिएगा, एच की जगह पर जीरो रखेंगे, यहाँ पर हम जीरो रखें या ना रखें उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन यहाँ पर अगर हम एच की जगह पर जीरो रख देंगे, यहाँ पर हम लिमिट रख देंगे तो जीरो का स्क्वायर जीरो, और जीरो से जब हम इसकी गुणा करेंगे साइन वन अपान एच की तो क्या आने वाला है, जीरो ही आने वाला है, अर्थात इसका आंसर क्या आ गया है, जीरो आ गया है। अब हम देखते हैं इसका आर एच एल निकालने की कोशिश करते हैं। भाई आर एच एल, तो आर एच एल में क्या करना पड़ेगा, एक्स अप्रोचेज जीरो प्लस करना है, और जीरो प्लस मतलब जीरो तो है नहीं, जब जीरो के इक्वल था तभी हमें ये लेना था, जीरो के से अधिक हो या कम हो तो हमें यही वाला फंक्शन लेना है। तो फंक्शन तो हमें फिर वही लेना है, x square into sine one upon x ही लेना है। और फिर हम यहाँ पर लिमिट को तो एच में बदलेंगे ही, लिमिट एच अप्रोचेज क्या हो जाएगा जीरो, एक्स की जगह पर जीरो प्लस एच अब की बार लिख देना है और इनटू में sine one upon zero plus h. Okay, तो यहां पर अब क्या हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा लिमिट एच अप्रोचेज जीरो और जीरो प्लस एच का मतलब है एच, एच का स्क्वायर इंटू में साइन वन अपान एच। यहां पर भी हम लिमिट रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो से मल्टीप्लाई जब करेंगे तो पूरा जीरो हो जाएगा। अतः L H L, R H L और ये सब कुछ बराबर, एल एच एल इक्वल है आर एच एल और इक्वल है एफ जीरो। अतः यह फलन क्या है, संतत है, एक्स इक्वल जीरो पर यह फलन भी संतत है। तो ये हमने सिद्ध कर दिया है कि ये पूछा गया था निर्धारित कीजिए कि यह फलन द्वारा परिभाषित एक संतत फलन है, तो ये निर्धारित हो गया है कि यह एक संतत फलन ही है। ठीक है, तो अब हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 25 पर। ओके, क्वेश्चन नंबर 25 ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे भाई लाइक अवश्य करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और हमारे नए वाले चैनल पर आर अग्रसेन आर्या पर जरूर विजिट करिए। वहां पर आप लोग कविताएं सुनेंगे, मेरी लिखी हुई खुद की कविताएं, खुद की फीलिंग के साथ में। ठीक है, तो जरूर पहुंचिए और उसे सुनिएगा। ठीक है, चलो अब हम चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 पर। ओके, क्वेश्चन नंबर 25 में क्या है, एफ के सांतत्य की जांच कीजिए जहां एफ निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित है। ठीक है, क्या दिया गया है, यहां पर दिया गया है एफ एक्स इक्वल, ये परिभाषित किया गया है इस तरह से, sine x minus cos x, sine x minus cos x, यदि यदि x कितना हो, यदि x is not equal zero, अगर x zero नहीं है मतलब जीरो से अधिक हो या जीरो से कम हो, तब हमें यही वाला फंक्शन लेना है। इसमें भी यही दिया है। और माइनस वन कब लेना है, यदि x इक्वल हो जीरो के, यदि x का वैल्यू जीरो है तब हमें माइनस वन लेना है, जीरो नहीं है अर्थात जीरो से कम हो या ज्यादा हो तब हमें ये लेना है। ठीक है, तो चलो अब देखते हैं, इसमें क्वेश्चन दिया है f के सांतत्य की जांच कीजिए जहां f निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित है, इसके सांतत्य की जांच करनी है। तो चलो हम सबसे पहले x, x इक्वल जीरो पर ही देख लेते हैं। तो x इक्वल जीरो पर तो इसका आंसर दिया ही है, x इक्वल जीरो पर इसका आंसर क्या है, माइनस वन। ओके, तो इसका एल एच एल भी माइनस वन आना चाहिए और आर एच एल भी माइनस वन आना चाहिए। तो देखते हैं L H L, okay, L H L निकालते हैं, क्या हो जाएगा एल एच एल इसका, तो ये हो जाएगा limit x approaches zero minus. Okay, zero minus का मतलब समझते हैं, जीरो माइनस मतलब जीरो से कम। अब जीरो से कम हो या ज्यादा हो हमें कौन सा फलन लेना है, ये वाला तो ले लेते हैं साइन एक्स Sine x minus cos x, okay. तो यहाँ पर हम लिमिट एच में बदलें तो ये क्या हो जाएगा बच्चा, लिमिट एच अप्रोचेज क्या होता है जीरो, और साइन एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे जीरो माइनस एच, यही तो पता है हम लोगों को, ठीक है। जीरो माइनस एच माइनस में कॉस एक्स की जगह पर जीरो माइनस एच, ओके। तो ये हो गया है। अब ध्यान से देखिएगा, एच यहाँ पर हम वैल्यू रख देते हैं, यहाँ पर मतलब लिमिट रख देते हैं, तो लिमिट रखें, यहाँ पर नीचे आपको जगह है, देख लेते हैं एक बार, हाँ चलो दिख रहा है, तो हम देखते हैं ये पे क्या हो जाएगा भाई, लिमिट रखेंगे तो ये बन जाएगा हमारा, सॉरी सॉरी सॉरी, ये बन गया sine zero minus zero minus cos zero minus zero, okay. तो ये हम कह सकते हैं यहाँ पर इतना कि साइन जीरो माइनस जीरो मतलब जीरो रहेगा, माइनस कॉस जीरो रहेगा। आप ध्यान से देखिएगा, साइन जीरो का वैल्यू तो जीरो होता है, माइनस कॉस जीरो का वैल्यू क्या होता है, कॉस जीरो का वैल्यू वन, ओके। तो वन लिख दिया, जीरो माइनस वन क्या हो जाएगा माइनस वन। अभी तो बिल्कुल सही चल रहा है ना, माइनस वन माइनस वन आ गया है। अब आगे देखते हैं इसका आर एच एल क्या होगा, ठीक है। तो आर एच एल निकालते हैं, क्या हो जाएगा, limit x approaches x approaches zero plus, okay, zero plus zero plus zero plus के लिए भी यही तो लेना है भाई। तो क्या हो जाएगा sine x minus cos x, okay, sine x minus cos x, और हमें क्या करना है, एच अप्रोचेज जीरो करना है, साइन एक्स की जगह पर zero plus h minus cos zero plus h, okay. तो ये हो गया इतना। अब हम जरा यहाँ पर लिमिट ले लेते हैं, तो क्या बन जाएगा ये sine zero plus zero minus cos zero plus zero, zero zero जोड़ने से क्या टू जीरो हो जाएगा, नहीं भाई ये भी जीरो रहेगा, माइनस कॉस जीरो रहेगा, और साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है, कॉस जीरो का वैल्यू फिर वन होता है। आंसर क्या आया माइनस वन। इसका मतलब है एल एच एल और आर एच एल इक्वल है एफ जीरो के, अतः हम कह सकते हैं f equal sorry x equal zero पर यह फलन भी संतत है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, हमारे नए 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 चैनल पर Agrasen Arya, A G R A S E N A R Y A, okay, इस पर विजिट करिएगा। आप लोग हमारी लिखी हुई, हमारे मुख से कविताएं सुनिए, बहुत ही सुंदर सुंदर कविताएं, हर सप्ताह एक कविता वहां पर आप लोगों को मिलेगी, तो पहुंचिए वहां पर, उसे भी सब्सक्राइब करिए। चलो हम चलते हैं आज के क्लास को छोड़ करके, लेकिन फिर मिलेंगे अगली क्लास में हम लोगों को। तब तक के लिए गुड बाय।